पर कोई फाइदा नहीं हुआ कोई बात नहीं बाईज़ाब कोई बात नहीं कल से मैं तुम्हें चाल्श रुपे की दौई दूगा दस रुपे का फाइदा होगा ठीक है ठीक है पर डाक्टर साफ एक बात बताओ मेरे को तो खासी थी फिर आपने मोशन लगने वाली दवाई क्यों देदी वो इसलिए तुम अब खासने से पहले सो बार सोचे का ठीक है ठीक है डाक्टर साफ मेरे इस मोटे पेट का कुछ करो इसका तो सिरफ एक ही इलाज है वो क्या डाक्टर साफ तुम रोज सुगए दो ही रोटिया खाया करो ठीक है पर एक बात बता दो डाक्टर साफ ये दो रोटिया खाने से पहले खानी है या खाना खाने के बाद में ओहो चल रोटियों को सोड़ो सरस्थे के लिए आप रोज अक्सरसाज किया करो दाफ्टर साहब मैं रोज फुटवाल खेलता हूँ किर्केट और टैनिस भी खेलता हूँ अच्छा ये बताओ तुम रोज कितनी देर खेलते हो जब तक मुबाल की बैटरी खतम नहीं हो जाती ओहो बड़े मूर रखो यार तुम तो पागल हो गए हो कैसे हुए मैंने एक विद्वा से शादी की उसकी जवान बेटी से मेरे बापने शादी की तो मेरी वो बेटी मेरी मा बन गई उसके घर बेटी हुई तो वह मेरी बहन हुई नगर मैं उसकी नानी का शोहर था इसलिए वह मेरी नवासी भी हुई इसी तरह मेरा बेटा अपनी दादी का भाई बन गया और मैं अपने बेटे का भांजा और मेरा बाप मेरा दामाद बन गया और मेरा बेटा अपने दादा का शाला बन गया और अबे चुपकर मुझे भी पागल गरेगा क्या लो यह मैं दवाई लिखता हूँ दवाई जरूर लिखो लेकिन कड़वी मत लिखना अरे चुकर बैठ ड़ाई जरूर लिख दो पर कड़वी मत लिखना रमत त्रीक आतर एक किलो जले भी लिख दूँ बैढ़ जारा में दोल डाक्टर साब परचे पर ऐसा क्या लिखते हो जो सिर्फ मेडिकल स्टोर वाले ही समझ पाते हैं मैं लखता हूँ मनना तो लूट लिया और तू भी लूट ले